नमस्कार दोस्तों, 22 अगस्त 2021 के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। देखते हैं आज कौन-कौन से इंपॉर्टेंट न्यूज है। पहली news, ministry of Panchayati Raj to organise zero hunger by 2030। देखिए, आपको पता है कि इस पूरे साल आज़ादी का अमृत महोत्सव के लिए बहुत सारे प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज किए जाएंगे। कब तक? 15 अगस्त 2022 तक। हमारी 25वीं इंडिपेंडेंस की वर्षगांठ है, तो अलग-अलग मिनिस्ट्रीज ने अलग-अलग प्रोग्राम्स प्लान किए हैं। उसी प्रकार से एक प्रोग्राम है यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज का। It is organising a national webinar जिसका नाम है localisation of sustainable development goals and roles of panchayat. इस localisation of sustainable development goal और रोल ऑफ पंचायत के थ्रू जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर 2 है जीरो हंगर, इसको ओवरऑल खत्म करने की कोशिश की जाएगी। और ये वेबिनार कब कंडक्ट करवाया जा रहा है? 23 अगस्त 2021 को। तो ये webinar local grass root levels पे जो लीडर हैं, जैसे कि जो पंच वगैरह होते हैं, उनको सेंसिटाइज करेगा। किस बारे में सेंसिटाइज करेगा? कि भाई हंगर से लड़ना है। उनको बहुत सारी स्कीम्स भारत सरकार की, राज्य सरकार की प्रोग्राम्स, इनिशिएटिव्स, टैक्स और इनोवेटिव मेजर्स के बारे में बताया जाएगा, जिसका इस्तेमाल करके वो अपने अपने इलाके में जीरो हंगर के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। उनकी कैपेसिटी बिल्डअप की जाएगी, उनको इनेबल किया जाएगा ताकि वो लोकल लेवल पे एक्शन ले सके, ताकि उनकी पंचायत के इलाके में अगर कोई भी इंसान भूखा है तो उसको खाना मिल सके। ओवरऑल ये जो टारगेट है हमारा हंगर फ्री इंडिया, इसको हम 2030 तक, 2030 तक मीट कर सके। इसमें 4 टेक्निकल सेशंस होंगे वेबिनार में, जहां पे क्रिटिकल इश्यूज और सब्जेक्ट्स डिस्कस किए जाएंगे, जैसे sufficiency of food production, food security discuss होगा, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर प्रोडक्शन डिस्कस होगा, public distribution, maximisation of food production and processing loss, nutritional security and leveraging of technological solutions having bearing on the attainment of zero hunger by 2030, इन सब चीजों के बारे में यहाँ पे ढंग से बातचीत होगी। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की बात की जाए तो एसडीजी जो 2 है ये डील करता है जीरो हंगर के साथ। 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में जो sustainable development number goal number 2 है ये काफी इंपॉर्टेंट है। ओवरऑल यूनाइटेड नेशंस ने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को 2015 में शुरू किया था, 2030 तक इनको पूरा करना है। इनसे पहले थे मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स जो कि 2000 से लेकर 2015 तक चले हैं। यूनाइटेड नेशंस के हिसाब से पूरी दुनिया में 69 करोड़ लोग ऐसे हैं जो कि भूखे हैं, और ये है लगभग 10% of the world population, 1 in every 9 people. मतलब कि ओवरऑल अगर आप देखो तो 9 लोग में से एक आदमी रोज शाम को भूखा सोता है। और इसमें वो 2 करोड़ लोग भी इंक्लूडेड हैं जो कि फैमिन पे रिस्क हैं, साउथ सूडान, सोमालिया, येमेन और नाइजीरिया जैसी कंट्रीज में। एसडीजी 2 में 8 टारगेट्स है, मतलब ये जो जीरो हंगर वाला है इसमें 8 टारगेट्स हैं, 14 इंडिकेटर्स हैं। 5 आउटकम टारगेट्स कौन-कौन से हैं? तो ending hunger and improving access to food, ending all forms of malnutrition, agricultural productivity, sustaining food production systems and resilient agriculture practices, and genetic diversity of seeds, cultivated plants and farmed and domesticated animals, investment research and technology. देखिए ये सब आपको रटने की जरूरत नहीं है।
ऐसे बहुत से सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से क्या क्या रटते रहोगे। अगर आप ये भी याद कर पाओ कि भैया एसडीजी नंबर टू है जीरो हंगर, अगर इतना भी आप याद रख पाओ तो भी अच्छा है। हाँ, यहाँ पे एक स्टैटिस्टिक इंपॉर्टेंट हो जाता है कि यूनाइटेड नेशंस के हिसाब से 69 करोड़ लोग हंग्री हैं, जो कि वर्ल्ड पॉपुलेशन का 10% है। अब इस प्रकार के स्टैटिस्टिक्स को आप बहुत प्रकार के क्वेश्चंस में कोट कर सकते हो। तो इजी स्टैटिस्टिक्स को आइडेंटिफाई करिए, अपने नोट्स में इंक्लूड करिए और इनको एग्जाम में रिप्रोड्यूस करिएगा, ये ज्यादा इफेक्टिव होते हैं। अब ये पूरा रटने बैठ जाओगे कि कितने आठ टारगेट हैं, कितने चौदह इंडिकेटर हैं, तो ये सब मत रटो। सत्रह डेवलपमेंट गोल्स हैं क्या सबके आप टारगेट ही रटते रह जाएंगे, फिर तो परेशान हो जाएंगे। GS paper two government policies and interventions for development in various sectors and issues arising out of their design and implementation में न्यूज काम आएगी। अपने मेंबर्स का स्वागत कर लेते हैं, देखते हैं हमको किसने किसने ज्वाइन किया। तो मनप्रीत रमना ने हमको ज्वाइन किया है, रिया गुप्ता ने हमको ज्वाइन किया है। रिया गुप्ता का ये second month as a member, welcome back Riya. Kumar Prakriti ने हमको ज्वाइन किया है, second month as a member, welcome back Kumari Prakriti. Rajendra Barla ने हमको ज्वाइन किया है, तो Rajendra Barla, Manpreet Ramana, Kumari Prakriti and Riya Gupta. Special thanks to Kumari Prakriti and Riya Gupta, second month as a member. So thank you so much guys and girls for joining, thank you so much for your consistent support. और आगे बढ़ने से पहले भाई, अगर अब तक आपने वीडियो को लाइक करना भूल गए तो प्लीज लाइक जरूर कर दीजिए, जितना ज्यादा हो सके इस पे कमेंट करके इसका एंगेजमेंट बढ़ाएं, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दें। आप Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ भी मिल जाएगी। मैं आपको पिछले दो दिनों की जो एडिटोरियल लेक्चर्स हैं उनकी पीडीएफ भी अवेलेबल करवा दूंगा, वो अपडेट नहीं हुई, मैंने एक दो कमेंट्स पढ़े। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए अगर आप करना चाहें तो, और Harshit Dwivedi डॉट कॉम पे जाके आप डेली बेसिस पे Current Affairs भी पढ़ सकते हैं। चलिए सेकंड न्यूज पे पहुंचते हैं। India's highest herbal park inaugurated near Indo China border. देखिए भाई, इंडिया का सबसे ऊंचा Herbal park ऑफ इंडिया को इनॉग्रेट किया गया है 11,000 फीट की ऊंचाई पे माना विलेज में। ये इंडिया चाइना बॉर्डर के पास है, उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट में। टारगेट क्या है इस हाई एल्टीट्यूड Herbal park का? To conserve various medicinally and culturally important alpine species and to to research on their propagation and habitat ecology. तो मेडिसिनली और कल्चरली इंपॉर्टेंट एल्पाइन स्पेशीज को कंजर्व करना इसका काम है हाई एल्टीट्यूड Herbal park का। ठीक है भाई, तो इसके लिए जो तीन एकड़ का इलाका है वो मना वन पंचायत के द्वारा research wing of Uttarakhand forest department को दिया गया है। ओवरऑल इसको तीन साल लग गए डेवलप करने में। सेंट्रल गवर्नमेंट की कैंपा स्कीम यानी compensatory afforestation fund and fund management and planning authority scheme के अंदर इसको इंप्लीमेंट किया गया है। अब देखिए कंपनसेटरी अफॉरेस्टेशन फंड क्या होता है। ये जो सीएएफ एक्ट था इसको पास किया गया था 2016 में और इसके रूल्स नोटिफाई किए गए थे 2018 में। ठीक है भाई, तो क्या है कि पहले compensatory afforestation fund management and planning authority थी, ये एडहॉक थी, बाद में इसको परमानेंट कर दिया गया। ओवरऑल इस अथॉरिटी के अंदर एक फंड होता है, और उस फंड से पैसा एलोकेट किया जाता है। कंपनसेटरी अफॉरेस्टेशन क्या होता है? कोई भी बिजनेस, कोई भी एजेंसी, मान लो किसी फॉरेस्ट या रूरल इलाके में कोई धंधा खोलती, बिजनेस खोलती, उसके चलते उसने बहुत बड़ा इलाके में से पेड़ काट दिए। अब अगर उसने बहुत बड़ा इलाके में से पेड़ काट दिए हैं, वहां पे माइनिंग करनी है या कोई बिल्डिंग बनानी है, कुछ भी करना है, तो उसका हर्जाना भरना पड़ेगा। हर्जाना कितना भरना पड़ेगा? तो जितने इलाके से उसने पेड़ काटे हैं, कोई दूसरा वहां पे इलाका आइडेंटिफाई करके उतने इलाके में पेड़ लगाने पड़ेंगे, तो इतना पैसा उसको कंपनसेटरी अफॉरेस्टेशन फंड में डालना पड़ेगा। और मान लो कि वो जितना भी पेड़ काट रहा है उतना आसपास कोई लैंड नहीं है, तो दुगना पैसा डालना पड़ेगा। जितना भी कंपनसेटरी अफॉरेस्टेशन फंड में पैसा आता है, इसका 90% राज्य की सरकारों के पास जाता है और 10% केंद्र की सरकार के पास रहता है। इन फंड्स को कैचमेंट एरिया के ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कैचमेंट एरिया क्या होता है? तो एक रिवर बह रही है, इस रिवर के अंदर बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज आके गिर रही हैं, तो ओवरऑल आप इन ट्रिब्यूटरीज में पानी कहाँ से आएगा? हो सकता है पानी बरसा हो तो ओवरऑल यहाँ पे पानी गिरा हो तो ये पानी इस ट्रिब्यूटरी में पहुंच जाएगा, मेन रिवर में पहुंच जाएगा। तो ओवरऑल वो इलाका, वो इलाका जहां से स्लोप कुछ इस प्रकार से बन रहा है कि कहीं भी पानी गिरे वो नदी में पहुंच जाएगा, मेन नदी में, तो उसको बोला जाता है उस मेन नदी का कैचमेंट इलाका। मतलब उस पर्टिकुलर इलाके का जितना भी पानी है वो नदी कैच कर लेगी, समझ गए? तो एक नदी का मान लीजिए कैचमेंट इलाका है जो मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया है, तो इस कैचमेंट इलाके के अंदर जियोलॉजिकल कंडीशंस कुछ ऐसी है कि कहीं पे भी कुछ भी एक्स्ट्रा पानी गिर रहा है तो वो जैसे तैसे करके मेन नदी में पहुंच ही जाएगा, चाहे सीधे सीधे पहुंचे चाहे मेन नदी की ट्रिब्यूटरीज के थ्रू पहुंचे। इसको कैचमेंट इलाके बोलते हो। कैचमेंट इलाके की डेवलपमेंट बहुत जरूरी होती है, क्योंकि इस कैचमेंट इलाके के बीच में मान लीजिए अगर कोई सिटी बना दी हमने और इधर पानी गिरा तो ये सिटी इस पानी के फ्लो को ब्लॉक कर सकती है, तो ओवरऑल सिटी में फ्लडिंग हो सकती है। इसलिए कैचमेंट इलाके में प्रॉपर तरीके से ड्रेनेज चैनल बनाना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो कैचमेंट इलाके के ट्रीटमेंट के लिए, नेचुरल जनरेशन के लिए, फॉरेस्ट मैनेजमेंट के लिए, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन और मैनेजमेंट के लिए, ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्टेक्ट को रोकने के लिए, अवेयरनेस जनरेशन के लिए ही कंपनसेटरी अफॉरेस्टेशन फंड के पैसे का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसी कंपनसेटरी अफॉरेस्टेशन फंड के पैसे का इस्तेमाल करके ये इंडिया का हाईएस्ट Herbal park बनाया गया। इस Herbal park में 40 स्पेशी पाई जाती हैं हाई एल्टीट्यूड अल्पाइन एरियाज में, इंडियन हिमालयन रीजन में 40 इंपॉर्टेंट स्पेशीज है यहाँ पे। ओवरऑल आप देखोगे तो ये जो स्पेशीज हैं they are declared endangered and threatened by International Union for Conservation of Nature. ठीक है, स्टेट बायोडाइवर्सिटी ने भी इनको रेड लिस्ट में डाल रखा है। ये जो पार्क है आपका, इसको चार सेक्शंस में बांटा गया है। पहला सेक्शन बद्रीनाथ यानी कि लॉर्ड विष्णु के साथ एसोसिएटेड है। बाकी सेक्शंस के बारे में ज़्यादा मैंने इन्फॉर्मेशन नहीं करी है, क्योंकि पहले सेक्शन में बद्री तुलसी, बद्री बेर, बद्री ट्री, सब कुछ बद्री बद्री नाम से है, तो वो लॉर्ड विष्णु के नाम पे। बाकी भी तीन सेक्शंस के नाम इसी प्रकार से ही हैं।
ठीक है, तो याद रखिएगा इंडिया का Herbal park. ये जो पीसीएस के वन लाइनर टाइप के क्वेश्चंस आते हैं ना, इसमें पूछ दिया जाएगा आपसे कि इंडिया का हाईएस्ट Herbal park कौन से स्टेट में इनॉग्रेट किया गया, तो ऑप्शन दे देगा जम्मू एंड कश्मीर, खैर जम्मू एंड कश्मीर तो अब यूनियन टेरिटरी है, ऐसे ऑप्शन दे सकता है, अरुणाचल प्रदेश में है, सिक्किम में है, कि आपका, अ, उत्तराखंड में है या हिमाचल प्रदेश में है। अब इन ज-, हर जगहों पे पहाड़ है, हम हर जगहों पे पहाड़ है तो Herbal park हाईएस्ट, अब ये तो गेस कर सकते हो कि हाईएस्ट Herbal park पहाड़ में होगा, बट एग्जैक्ट स्टेट आप गेस नहीं कर सकते हो, तो इस प्रकार की न्यूज याद रखिएगा, जीएस पेपर 3 में आपको काम आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं NTPC commission largest floating solar PV project in the country. देखिए एनटीपीसी का एक बहुत बड़ा प्लांट है विशाखापट्टनम में, जिसका नाम है Simhadri thermal power station. Simhadri thermal power station एक सुपर पावर प्लांट है। यहाँ पे 2000 megawatt coal based power station है। और सबसे खास बात है सिम्हाद्री पावर स्टेशन की ये है कि अपनी वाटर रिक्वायरमेंट्स के लिए ये बे ऑफ बंगाल से पानी लेता है, ये आपका फ्रेश वाटर को इस्तेमाल नहीं करता है, समझ गए, this is not using fresh water. तो इसके लिए ताकि ये अपनी वाटर रिक्वायरमेंट्स के लिए पानी खींच सके, वहां पे एक सिम्हाद्री रिजर्वायर है, मतलब एक बहुत बड़ा पानी का आप कह सकते हो रिजर्वायर से बना रखा है। इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा कि ये रिजर्वायर तो सर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स के पास होते हैं, ये तो थर्मल पावर स्टेशन है। तो ये रिजर्वायर वहां बना हुआ है, इससे पानी खींचता है ये पावर प्लांट अपने वाटर रिक्वायरमेंट्स के लिए, अच्छा खासा पानी की जरूरत पड़ती है। अब इस सिम्हाद्री रिजर्वायर में एनटीपीसी ने सबसे बड़ा solar PV project, floating solar PV project 25 megawatt का कमीशन किया है। फ्लोटिंग सोलर पीवी प्रोजेक्ट क्या होता है, तो मान लीजिए ये रिजर्वायर और ये पानी का लेवल है। अब इस पानी के लेवल के ऊपर आपने सोलर पैनल्स को बिछा दिया, तो जब पानी की सरफेस के ऊपर आप सोलर पैनल को बिछा देते हो ना, तो ये बहुत यूजफुल, चूंकि इसमें सबसे पहली बात जमीन इस्तेमाल नहीं होती, पानी वाली जगह पे वैसे भी आप ज्यादा कुछ नहीं कर सकते, तो उसके ऊपर अगर आप सोलर पैनल बिछा देते हो तो आप जमीन भी प्रोटेक्ट कर सकते हो, साथ साथ रेन्यूएबल एनर्जी के प्रोडक्शन को भी बढ़ा सकते हो। और यही यहाँ पे एनटीपीसी कर रहा है अपनी फ्लेक्सिबलाइजेशन स्कीम के अंदर। इस फ्लेक्सिबलाइजेशन स्कीम को 2018 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नोटिफाई किया था। अब आप बोलोगे सर ये फ्लेक्सिबलाइजेशन स्कीम क्या है, तो एनटीपीसी जैसी कंपनीज आगे आने वाले समय में बिल्कुल ही अनवायबल ना हो जाए। देखिए क्या है ना, नेशनल थर्मल पावर प्रोडक्शन एक बहुत बड़ा आप कह सकते हो कि थर्मल पावर मतलब coal based power production company है। अब ये क्या है, बहुत सारा पॉल्यूशन करती है, तो इनके ऊपर प्रेशर है कि भाई इतनी पॉल्यूटिंग कंपनीज कैसे सर्वाइव करेंगी। तो सरकार ने फ्लेक्सिबिलिटी स्कीम के अंदर इन कंपनीज को बोला कि तुम सिर्फ कोल से नहीं, तुम एक काम करो, रेन्यूएबल एनर्जी से भी पावर पैदा करो, तब तुम्हारी यूटिलिटी ज्यादा होगी। तो एनटीपीसी अब यहाँ पे रेन्यूएबल एनर्जी में भी बहुत ज्यादा इन्वॉल्व हो रही है। किस हद तक इन्वॉल्व हो रही है आप अगर देखो तो अगर हम बात करें एनटीपीसी की तो इसके पास इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है 66,900 मेगावाट की। 71 पावर स्टेशन इसके अंदर आते हैं, 29 रेन्यूएबल प्रोजेक्ट्स भी चला रहा है। इसका टारगेट है कि 2032 तक 60 गीगावाट्स रेन्यूएबल एनर्जी इंस्टॉल करेगा एनटीपीसी। सोचिए thermal power corporation NTPC 60 gigawatts renewable energy को इंस्टॉल करने की प्लानिंग कर रहा है। मतलब ये पूरी तरीके से कोल बेस्ड यूनिट नहीं रह गई है, ये रेन्यूएबल एनर्जी में भी उतना ही इन्वॉल्व हो रहे हैं। एक सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंदर काम करता है एनटीपीसी। 1975 में इसको लगभग मतलब एनविसेज किया गया था, रिलायबल पावर और रिलेटेड सॉल्यूशंस देना। महारत्ना कंपनी बना दिया गया इसको मई 2010 में, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। एक्चुअली में जो लोग मैकेनिकल इंजीनियरिंग से इंजीनियरिंग करते हैं ना और टेक्निकल फील्ड में नौकरी करना चाहते हैं, उनके लिए एनटीपीसी एक ड्रीम जॉब की तरह होती है। ठीक है, एक समय पे मैं भी जब आपका दिल्ली के अपने कॉलेज से पास आउट हुआ था तो उस समय पे मैं भी सोचता था कि एनटीपीसी में नौकरी लग जाए। बाद में पता चला कि यार ये टेक्निकल चीजें अपने बस की नहीं है। तो 75 एकड़ के इस आरवी रिजर्वायर में इस फ्लोटिंग सोलर इंस्टॉलेशन को किया जाएगा। एक लाख सोलर पीवी मॉडल्स को यहाँ पे डिप्लॉय किया जाएगा और जितनी यहाँ पे बिजली पैदा होगी ना उससे 7000 घरों की बिजली हो जाएगी और 46,000 CO2 का एमिशन हम यहाँ पे कम कर सकते हैं। 1364 million litres of waters per annum भी हम बचा पाएंगे। अब आप बोलोगे सर ये 1364 मिलियन लीटर कैसे बचाएंगे, तो थर्मल पावर स्टेशन है ना, हाइड्रो तो है नहीं। देखिए थर्मल पावर स्टेशन में भी पानी इस्तेमाल होता है, ठीक है ना। तो जितना एक्स्ट्रा बिजली ये आपके सोलर पैनल पैदा कर देंगे उतने एक्स्ट्रा पानी की जरूरत थर्मल पावर प्लांट को जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये जो 1364 मिलियन लीटर्स ऑफ वाटर है ना, ये आराम से 6700 हाउस होल्ड्स को पानी प्रोवाइड कर सकता है। तो ये एक जबरदस्त प्लान है एनटीपीसी का और इस प्रकार के बहुत से प्लान्स एनटीपीसी इन्वेसीज कर रहा है इंप्लीमेंट करने के लिए। जनरल स्टडीज पेपर 3 में इंफ्रास्ट्रक्चर एनर्जी में ये पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट आर्टिकल में चलते हैं, BENGAL'S UNIQUE MADUR MAT। देखिए वेस्ट बंगाल की जो पश्चिम मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ की दो वुमेन है। इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक गांव है सबांग गांव, इनको नेशनल हैंडीक्राफ्ट अवार्ड दिया गया। कौन कौन है ये वुमेन? तो एक का नाम है गौरी रानी जना, एक का नाम है गौरी बालादास। तो इन दोनों लोगों को इंडिपेंडेंस डे पे ये अवार्ड दिए गए। क्यों अवार्ड दिए गए? क्योंकि इनके पास जबरदस्त स्किल है मादुर फ्लोर मैट बनाने के लिए। और ये जो मादुर फ्लोर मैट ये वेस्ट बंगाल में बहुत यूनिक है, बंगाली लाइफस्टाइल का ये पार्ट है, नेचुरल फाइबर से बनती है मादुर मैट। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि ये जो मादुर काठी है इसको जीआई टैग भी दिया गया है by the geographical indication registry in April 2018। ये जो मादुर काठी, इसको आप मादुर मैट भी बोलते हो, कंफ्यूज मत होइएगा, मादुर मैट मादुर काठी एक ही चीज है। तो मादुर काठी एक राइजोम बेस्ड प्लांट है, ठीक है ना, एबंडेंट तरीके से मिलता है पूर्वा और पश्चिम मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट में। तो ये जो मादुर काठी है, इस मादुर काठी का प्लांट को इस्तेमाल करके ही ये सारी की सारी मैट बनाई जा रही है। Got it?
तो अब ऑब्वियस सी बात है, जब मादुर काठी को जीआई टैग मिला हुआ है तो इसके इनपुट से ही बनेगी आपकी मादुर फ्लोर मैट। तो कोई और इलाके का इंसान मादुर फ्लोर मैट नाम इस्तेमाल करके अपने प्रोडक्ट को नहीं बेच सकता। Reason being Madur floor mat वो होंगी जिनमें मादुर काठी प्लांट नाम से इनपुट आया होगा और मादुर काठी प्लांट को यहाँ पे जीआई टैग मिल रखा है। अब बात यह है कि ट्रेडिशनल क्राफ्ट की जो इंडस्ट्री है ना आपकी बंगाल में, 80 टू 90 परसेंट वर्कफोर्स वुमेन है और ये जो मादुर मैट है इसका दाम सौ रुपए से एक लाख रुपए के बीच में वेरी करता है। अब हम बात करते हैं कि ओवरऑल ये जो मादुर मैट है इसका ओरिजिन क्या है। इसको मसलैंड मैट भी कहा जाता था मुस्लिम पीरियड में। वेस्ट बंगाल में जो मुस्लिम राजाओं को याद था, ये मुर्शीद कुली खान, अली वर्दी खान, तो जो अली वर्दी खान थे 1744 में, जब ये बंगाल के इलाकों से टैक्स वसूल करते थे तो टैक्स में इन्होंने ये भी बोल रखा था कि अगर कोई मसलैंड मैट दे रहा है तो वो ले लो एज अ टैक्स, क्योंकि ये मसलैंड मैट आपके रॉयल घराने में भी काम आ जाएंगे और इन मसलैंड मैट्स को बेचना बड़ा आसान होता था, आराम से बिक जाते थे मार्केट में। ठीक है, तो उस समय पे अली वर्दी खान के समय पे 74% वीवर्स हैंड वोवन मैट्स बनाते थे। सबके पास एक, देखिए आज की डेट में तो लूम बेस्ड प्रोडक्ट्स भी बनते हैं, लेकिन अभी भी बहुत सारे लोग आप कह सकते हो कि हैंड वोवन मैट्स बनाते हैं। खास बात यह है कि इन हैंड वोवन मैट्स को बनाने के लिए आपके पास एक ट्रेडिशनल नॉलेज होनी चाहिए, एक fine variety of exclusive mats को वीव करना पड़ता है। और ये जो वीव करने की स्किल है ना, ये कुछ स्पेसिफिक फैमिलीज के पास ही बची हुई है। बहुत सारे लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि लूम बेस्ड वीवर्स भी। देखिए दो तरीके की चीजें होती हैं, एक तो होता है लूम, पावर लूम का इस्तेमाल करके आप कपड़ा बना रहे हो, एक होता है आप हाथ से कपड़ा बना रहे हो जिसको आप हैंडीक्राफ्ट बोलते हो। हैंडीक्राफ्ट टाइम टेकिंग होता है, इसलिए महंगा बिकता है। और जो लूम बेस्ड वीवर्स होते हैं वो मशीन का इस्तेमाल करते हैं, तो मशीन से तो चीजें जल्दी बनती हैं। अब बात यहाँ पे ये है कि जो ओवरऑल वीविंग इंडस्ट्री है आपकी बंगाल में, यहाँ बहुत सारी चीजें बनाई जाती हैं, bags, folders, table mats, runners, coasters, boxers. ठीक, यहाँ पे मैंने एक चीज शायद गलत बोल दी है, ये जो 74% वीवर्स है मैंने अली वर्दी खान के समय की बोल दी है, उसके समय की नहीं, अभी के ही है। मतलब अभी वेस्ट बंगाल की इंडस्ट्री में 74% वीवर्स हैंड वोवन मैट्स बनाते हैं और बाकी लोग लूम बेस्ड मैट्स बनाते हैं। अली वर्दी खान के समय पे ऑब्वियस सी बात है कोई पावर लूम वगैरह नहीं थी, तो सब लोग आपका हैंड वोवन ही बनाते होंगे। तो इस प्रकार की ये आपकी मैट्स होती है, इनकी यूटिलिटी काफी ज्यादा है, इंटरनेशनल मार्केट्स में भी इनकी एक्सेप्टेबिलिटी बहुत है और काफी बिकती है। बंगाल में ऑलमोस्ट हर घरों में इस प्रकार की आपको मैट्स मिल जाएंगी। मसलद मैट्स मुस्लिम वर्ल्ड से ही बहुत फेमस थी और अभी के लिए आप कह सकते हो कि हमारे ट्रेडिशनल कल्चरल हिस्ट्री का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये, ठीक है ना। इसको हमें promote करना चाहिए क्योंकि इनमें एक्सपोर्ट कॉम्पिटिटिवनेस और पोटेंशियल भी बहुत है। जीएस पेपर थ्री में न्यूज आपको काम आएगी। फिर अरुणाचल प्रदेश में एक इनहेरिटेंस बिल लाया जा रहा है जिसके अगेंस्ट अपोजिशन शुरू हो गया है। इसका नाम है draft Arunachal Pradesh marriage and inheritance of property bill. ये क्या करता है, ये लैंड राइट्स देता है गर्ल्स को। अब समझिए बात को, ये जो बिल है, इस बिल के अंदर एक क्लॉज है और उस क्लॉज के अगेंस्ट इस स्टेट मतलब अरुणाचल प्रदेश के स्टेट के लोगों को काफी प्रॉब्लम है। अब इस draft Arunachal Pradesh Marriage and Inheritance of Property Bill 2021 में है क्या, क्लॉज क्या बोलता है? क्लॉज ये बोलता है कि एन एपीएसटी यानी कि Arunachal Pradesh scheduled tribe woman, मतलब अरुणाचल प्रदेश की शेड्यूल्ड ट्राइब की जो वुमन है, she shall enjoy the right to any immovable property owned and acquired by her in her lifetime. In the event of her death, her husband and her heir would have full rights to its disposal and alienation to any indigenous tribe of Arunachal Pradesh. देखिए क्या है, समझिए बात को। एपीएसटी यानी Arunachal Pradesh scheduled tribe woman, इनको आपके बहुत सारे लैंड राइट्स हैं, ठीक है भाई। अब आपके पास अगर लैंड राइट हैं तो जब तक ये वुमेन जिंदा है तब तक इसके जो भी राइट्स हैं, इसका जो भी लैंड, उस लैंड पे क्या होगा ये वुमेन डिसाइड करेगी। एक बार मान लीजिए इसकी मृत्यु हो जाती है तो इसके लैंड राइट्स इसके हस्बैंड के पास चले जाएँगे। ये काफी नॉर्मल बात है, जब हस्बैंड की मृत्यु होती है तो वाइफ के पास चले जाते हैं, इसमें कुछ भी अलग नहीं है। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशंस अरुणाचल प्रदेश में प्रोटेस्ट कर रहे हैं। क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं? इनका ये बोलना है कि अगर कोई अरुणाचल प्रदेश की शेड्यूल्ड ट्राइब की वुमेन किसी non Arunachal Pradesh scheduled tribe के मैन के साथ शादी कर लेती है तो ऐसे केसेस में उन प्रॉपर्टी का क्लेम इस वुमेन के मरने के बाद एक non Arunachal Pradesh scheduled tribe के मैन के पास चला जाएगा। अब यहाँ पे आप यहाँ पे देखिए ट्राइबल आइडेंटिटी की बात आ गई है। अगर आप शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स मॉडिफिकेशन ऑर्डर 1956 देखें, जिसको एक्ट 69 ऑफ 1986 से इंसर्ट किया गया है, तो जो भी शेड्यूल ट्राइब है अरुणाचल प्रदेश में वो कौन-कौन है? तो अबोर, आका, आपतानी, दाफला, गालोंग, खामती, खोवा, मिशमी, मोनपा, मुम्बा, नागा ट्राइब्स, शिरदुकपेन और सिंगफो। अब इन ट्राइब्स की जो शेड्यूल, अ, ट्राइब की जो वुमेन है, अगर वो किसी ऐसे इंसान से, मेन से शादी करती है जो मान लो जनरल कैटेगरी का है या फिर मान लो किसी non Arunachal Pradesh schedule tribe का है, तो उस केस में अब देखिए इस बिल के हिसाब से तो ताकत किसके पास है, जमीन किसके पास है, वुमेन के पास है। तो अभी किसी non Arunachal Pradesh schedule tribe man से, जनरल कैटेगरी मैन से अगर शादी करती है एक वुमेन, बाद में उस वुमेन की मृत्यु होती है, तो ये जमीन तो उस दूसरी कैटेगरी के इंसान के पास चली जाएगी। और इस चीज से प्रॉब्लम है यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश के लोकल लोगों को। ये जो all Arunachal Pradesh student union है उसका ये बोलना है कि भाई हमें वुमेन राइट से प्रॉब्लम नहीं है, आप वुमेन को राइट्स दीजिए, लेकिन अगर कोई women non Arunachal Pradesh schedule tribe के मेन से शादी कर रही है तो उसके आप जितने भी राइट्स हैं एसटी रिलेटेड वो छीन लो। मतलब कि एक वुमेन, एक अरुणाचल प्रदेश की शेड्यूल ट्राइब वुमेन अगर किसी non Arunachal Pradesh schedule tribe man से शादी करती है तो उसका एसटी स्टेटस और उसके बेनिफिट्स छीन लिए जाने चाहिए। और अगर आप एसटी स्टेटस बेनिफिट्स छीनोगे तो लैंड ओनरशिप राइट्स भी छीन जाएँगे। तो ये है पूरा का पूरा मुद्दा। मतलब ओवरऑल ये चाहते हैं कि इनकी जमीन, इनकी जो ट्राइब्स हैं ओवरऑल अरुणाचल प्रदेश की, उसके पास ही रहे, कहीं बाहर ना जाए। जीएस पेपर 2 और जीएस पेपर 1 में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी।
फिर बात करते हैं Kashmir famed hand knotted carpet. देखिए कश्मीर की जो फेम्ड हैंड नॉटेड कारपेट है इसको जीआई स्टेटस दिलाने की कोशिश कर रहा है बहुत लंबे समय से जम्मू एंड कश्मीर का हैंडीक्राफ्ट और हैंडलूम डिपार्टमेंट। ठीक है भाई, और इसमें एक सक्सेस मिली इनको भी। सक्सेस क्या है कि इंडियन पोस्टल सर्विस के ऊपर, इसके स्पेशल कवर के ऊपर इस कारपेट की फोटो है। तो ये जो कश्मीर की फेमस हैंड नॉटेड कारपेट है इसको जीआई स्टेटस दिलाने की यहाँ कोशिश की जा रही है और सक्सेस क्या मिली कि इंडियन पोस्टल सर्विस के स्पेशल कवर पे इसकी फोटो आई है। अब बात यहाँ पे यह है कि बहुत मॉडर्नाइजेशन करने की कोशिश कर रहा है जम्मू एंड कश्मीर का हैंडीक्राफ्ट एंड हैंडलूम डिपार्टमेंट। क्यों? क्योंकि इस कश्मीर कारपेट के सामने कुछ चैलेंजेस आ रहे हैं। देखिए इंटरनेशनल मार्केट्स में चाइना, टर्की, बेल्जियम, इनकी कारपेट्स भी बिकती हैं, तो इनके साथ कंपीट करना है कश्मीर कारपेट को। फिर हमारे जयपुर, आगरा, भदोही और अमृतसर के रीजन में भी कारपेट्स बनती हैं, इनके साथ भी कंपीट करना है। तो ये जो Kashmir famed hand knotted carpet का जो एक्सपोर्ट है 2019-20 में था 299 करोड़ का और ये कम हो गया है, क्योंकि 2016-17 में था ये 369.81 करोड़ का। इनफैक्ट कश्मीर की कारपेट मैन्युफैक्चरिंग में 80,000 लोकल पीपल डिप्लॉयड है। और अगर आप देखोगे तो पोस्ट 1990 के पीरियड में इन कारपेट्स की जो मैन्युफैक्चरिंग है वो बहुत तेजी से बढ़ी थी, इनकी डिमांड बहुत तेजी से बढ़ी थी। 1990-91 में जो प्रोडक्शन था इन कारपेट्स का it was somewhere around 84.55 crore. यहां देखिए, ये पेन सही से नहीं चल रहा, हाँ 84.55 करोड़। और 2016-16, अब ये 2016-16 द हिंदू में ही ऐसे लिख रखा है, शायद ये 2015-16 होगा या 2016-17 होगा। इसमें आपका प्रोडक्शन था कारपेट्स का 821.5 करोड़। अब रिसेंटली ये देखने को मिल रहा है कि ओवरऑल इनका जो एक्सपोर्ट है वो कम हो गया, क्योंकि एक्सपोर्ट मार्केट्स में और इवन डोमेस्टिक मार्केट्स में जो दूसरी जगह की कारपेट्स हैं वो इनको कंपटीशन दे रही है। इसीलिए भाई यहाँ पे हो रहा है कि जम्मू एंड कश्मीर की सरकार बहुत सारे ऐसे स्टेप्स ले रही है कि जो हमारी कश्मीर कारपेट से उनकी आप कह सकते हैं जो फेम है वो बना रहे हैं। क्योंकि क्वालिटी कंट्रोल का भी मुद्दा आ रहा है, बहुत सारे लोग फर्जी किस्म की कारपेट बना देते हैं और कश्मीरी कारपेट के नाम पे उसको बेच देते हैं। तो इंटरनेशनल मार्केट्स में इस प्रकार की अफवाह उड़ी हुई है कि कश्मीरी कारपेट के नाम पे उल्लू बनाया जा रहा है, बेवकूफ बनाया जा रहा है, इस प्रकार के फेक सेलर्स बहुत जगह हैं। तो जो जम्मू एंड कश्मीर का हैंडीक्राफ्ट क्वालिटी कंट्रोल एक्ट है उसने डिपार्टमेंट्स को ताकत दी है कि कोई भी मशीन मेड आइटम को आप डिक्लेयर नहीं कर सकते कश्मीर हैंड नॉटेड कारपेट की कैटेगरी में, और जीआई लेबलिंग ऑफ प्रोडक्ट्स जैसा करने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब अगर कोई भी पर्टिकुलर इंसान जम्मू एंड कश्मीर के अंदर फर्जी किस्म की कारपेट बनाता है और बोलता है कि ये जम्मू एंड कश्मीर की हैंड नॉटेड कारपेट है तो उसको सजा दी जा सकती है।
कश्मीर की कारपेट इंडस्ट्री जो पंद्रहवीं शताब्दी के रूलर थे जैनुल अबिदीन, इनके अंदर बहुत तेजी से बढ़ी थी। पर्शिया, सेंट्रल एशिया, यहाँ से बहुत सारे वीवर्स आपके कह सकते हैं कि कश्मीर में आए थे और ओवरऑल यहाँ पे एक्सक्यूजिट आर्ट वर्क से इस प्रकार की कारपेट्स बनाई जाने लगी थी। तो कारपेट मेकिंग इंडस्ट्री बहुत लंबे समय से कश्मीर में प्रोलिफरेट कर रही है। हालांकि अब इनकी डिमांड थोड़ी कम होती नजर आ रही है due to the fake news selling in the overall export markets और due to competition from outside. Kashmir chamber of commerce and industries एक और बात से परेशान है। रिसेंटली जो नए एक्सपोर्ट इंसेंटिव्स लॉन्च किए गए ना, remission of duties and taxes on exported products, इसमें सिल्क कारपेट्स को केवल 1.2% का बेनिफिट है, जबकि एमआईएस के अंदर 5% का बेनिफिट हुआ करता था। तो ओवरऑल अब यहाँ पे एक्सपोर्टर्स को जो एक्सपोर्ट इंसेंटिव था वो भी कम मिलेगा, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। जीएस पेपर 3 में ये न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज ये है कि ननयांग टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी सिंगापुर ने एक स्ट्रेचेबल बैटरी बनाई है जो कि ह्यूमन स्वेट का इस्तेमाल करके इलेक्ट्रिसिटी पैदा कर सकती है। तीन साइंटिस्ट ने इसमें काम किया है, जिसमें एक है डॉक्टर गुरुनाथन थंगावेल, जो कि अरचमपट्टी करूर डिस्ट्रिक्ट तमिलनाडु के निवासी हैं। तो इसमें यह बोला गया है कि 2 एम एल स्वेट का इस्तेमाल करके 20 आवर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी पैदा की जा सकती है। इस इलेक्ट्रिसिटी से क्या किया जाएगा, तो जो स्मार्ट वॉचेस और आर्म स्ट्रैप्स पहुंचते हैं लोग, उनको इलेक्ट्रिक पावर सप्लाई दी जा सकती है। क्या टेक्नोलॉजी यूज की गई, तो प्रिंटेड सिल्वर फ्लेक इलेक्ट्रोड्स इस्तेमाल किए गए जो कि स्वेट की प्रेजेंस में इलेक्ट्रिसिटी पैदा कर सकते हैं। तो एक पेपर बैंडेज होगा जिसको एक स्वेट एब्जॉर्प्टेंट टेक्सटाइल से जोड़ा जाएगा। ये टेक्सटाइल स्वेट एब्जॉर्ब करेगा ह्यूमन बॉडी से और फिर इस स्वेट को पेपर बैंडेज पे देगा, ये पेपर बैंडेज इलेक्ट्रिसिटी पैदा करेगा। इस प्रकार के डिवाइस में किसी भी प्रकार के टॉक्सिक केमिकल्स का इस्तेमाल नहीं किया गया, तो एनवायरमेंटल फ्रेंडली है ये। स्वेट पावर्ड बैटरी है। इसमें printing ink containing silver flakes and hydrophilic polyurethane acrylate का इस्तेमाल किया गया। ना, बहुत स्पेसिफिक ये वर्ड्स हैं, बस आप इनको एक बार देख लो, रटने की जरूरत है नहीं। हो सकता है यूपीएससी प्रीलिम्स के किसी आप कह सकते हो एमसीक्यू में आपको इस प्रकार का क्वेश्चन नजर आ जाए। ये पेपर थी साइंस एंड टेक्नोलॉजी में न्यूज आपको काम आएगी। फिर Sri Lanka में Drunk Driving ऑफ Elephants बंद दी गई, बंद हो गई है। मतलब एलिफेंट्स के ऊपर जो लोग चढ़ के उसको चलाते हैं ना, वो ड्रंक होते हैं। अब क्या है कि Sri Lanka में आपको बता दूं, एक ऐसा देश है जहां पे डोमेस्टिकेटेड एलिफेंट बहुत ज्यादा है, मतलब लोग एलिफेंट पालना पसंद करते हैं। जो बहुत सारे रिच श्रीलंकन हैं, जैसे बुद्धिस्ट मॉन्क वगैरह हो गए, वो एलिफेंट को एज अ पेट रखते हैं ताकि वो शो ऑफ कर सके कि देखो हम कितने अमीर हैं। लेकिन इसके चलते होता यह है कि एलिफेंट्स के अगेंस्ट बहुत किस्म की इल ट्रीटमेंट और अत्याचार की खबरें सुनने को मिलती हैं। इसीलिए यहाँ पे कुछ नए मेजर्स लाए गए हैं for protecting the animals welfare and include strict regulations around working elephants. ये जो एलिफेंट्स हैं आपके ओवरऑल Sri Lanka में, इनके वेलफेयर को लेके, इनको प्रोटेक्ट करने के लिए आप कह सकते हो कि बहुत सारे मेजर्स यहाँ पे Sri Lanka की सरकार के द्वारा रिलीज किए गए। फर्स्ट ऑफ ऑल, इन एलिफेंट्स को आपको डेली की बेसिस पे 2.5 घंटे के लिए नहलाना है। जो वर्किंग एलिफेंट्स भी हैं उनका वर्किंग लिमिटेड होनी चाहिए। जैसे आपको पता होना चाहिए कि जो वर्किंग एलिफेंट्स होते हैं जहाँ पे भी वुड कटिंग इंडस्ट्री है तो वुड के बड़े बड़े लॉक्स को अपनी सूंड से ये हाथी उठा के एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करते हैं। तो इस प्रकार के कामों में हाथियों को डिप्लॉय किया जाता है। टूरिस्ट एक्टिविटीज में हाथियों को डिप्लॉय किया जाता है कि हाँ चलो भाई हाथी की सवारी कराते हैं तो चार पाँच टूरिस्ट को उसकी पीठ पे बैठा दिया। तो इन सब चीजों में कुछ नए रेगुलेशंस यहाँ पे लेके आए गए। फिर यह भी बोला गया है कि जितने भी आप कह सकते हो कि Elephants हैं और डोमेस्टिक Elephants खासकर, उनके ओनर्स के ऊपर अब ये एक ऑब्लिगेशन होगा कि उनके ओनर्स के पास अपने एलिफेंट का फोटो आइडेंटिटी कार्ड होना चाहिए और उसके ऊपर उस एलिफेंट का एक डीएनए स्टैंप होना चाहिए। तो अथॉरिटीज के साथ कोऑर्डिनेट करके एक एलिफेंट, खासकर डोमेस्टिकेटेड, आप सारे वाइल्ड Elephants का थोड़ी ना आप आईडी करोगे, लेकिन जो डोमेस्टिकेटेड Elephants है उनका फोटो आइडेंटिटी कार्ड और डीएनए स्टैंप होना चाहिए। कुल मिला के बेबी Elephants को किसी भी प्रकार के काम के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। बेबी एलिफेंट को उसकी माँ से अलग नहीं करना है। ये जो लॉगिंग इंडस्ट्री है, लकड़ी की चीज़ों को उठा के एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, यहाँ पे चार घंटे से ज़्यादा आप कह सकते हो दिन में काम नहीं करेगा एलिफेंट। टूरिज्म इंडस्ट्री पे भी कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं। टूरिज्म इंडस्ट्री में एक हाथी के ऊपर चार से ज़्यादा लोग नहीं बैठेंगे और वो भी सैडल के ऊपर बैठेंगे, सीधे सीधे हाथी के पीठ पे नहीं बैठेंगे। किसी भी प्रकार की फिल्म में हाथियों का प्रयोग अब बैंड है, ठीक है। आप कह सकते हो कि गवर्नमेंट प्रोडक्शन के अंदर ही हाथियों की फिल्मिंग हो सकती है, प्राइवेट प्रोडक्शन में नहीं हो सकती है। हर हाथी को हर छह महीने में एक मेडिकल चेकअप के लिए भेजना होगा, खासकर डोमेस्टिकेटेड हाथी को, जिन ओनर्स ने हाथियों को पाल रखा है वो उनका मेडिकल चेकअप कराएँगे। और वाइल्ड Elephants को अगर कोई कैप्चर करता है Sri Lanka में तो ये एक क्रिमिनल ऑफेंस है जिसमें मौत तक की सजा दी जा सकती है। लेकिन एक्चुअली में प्रोसिक्यूशन होते नहीं है, भले ही मौत की सजा है ऑन पेपर, बट प्रोसिक्यूट नहीं किया जाता। अगर आपने यहाँ पे लॉ तोड़ा तो आपको तीन साल का प्रिजन स्टेटमेंट भी दिया जा सकता है। Sri Lanka के एलिफेंट की बात की जाए तो ये एशियन एलिफेंट स्पेशीज की one of the sub species है, इसको आप एलिफास मैक्सिमस भी बोलते हो, इंडेंजर्ड बताया गया इसको International Union for Conservation of Nature के द्वारा। Elephants कहाँ कहाँ प्रेजेंट है Sri Lanka के अंदर? तो नॉर्थ ईस्ट और साउथ ईस्ट ऑफ Sri Lanka में एक उदा वलावे नेशनल पार्क है, याला नेशनल पार्क है, लुनुघा मवहरा नेशनल पार्क है, विलीपतु नेशनल पार्क है, मिनरिया नेशनल पार्क है। तो हो सकता है कि यूपीएससी में इस प्रकार का क्वेश्चन आ जाए, आपके सामने नेशनल पार्क का नाम दे दे और कंट्रीज का नाम दे दे और बोले मैच द फॉलोइंग। तो इनमें से कोई एक नेशनल पार्क लिखा हो और आगे मैच द फॉलोइंग में किसी एक कॉलम में Sri Lanka लिखा हो, तो याद रखिएगा उदावलावे, याला, लुनुघा मवराई, मिनराई और वेलापतु, ये सब Sri Lanka में है। गॉट इट? जीएस पेपर थ्री में काम आएगा। और फाइनल न्यूज, प्राइम मिनिस्टर नए बन गए मलेशिया के। नए प्राइम मिनिस्टर का नाम है ISMAIL SABRI YAAKOB। अपॉइंट किसने किया है? तो मलेशिया के किल अल सुल्तान अब्दुल्ला ने किया है। पहले कौन थे? प्राइम मिनिस्टर मोहिउद्दीन यासिन ने किया, इन्होंने रिजाइन कर दिया था और इनके अंदर जो डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर थे ISMAIL SABRI YAAKOB, अब ये पावर में आ गए। कौन सी पार्टी के हैं?
ISMAIL SABRI YAAKOB तो United Malaysia National Organisation Party के हैं। पहले ये पार्टी बहुत लंबे समय तक मलेशिया में राज में रही है, फिर मोहिउद्दीन यासीन आ गए थे, किसी और पार्टी के थे, अब फिर से United Malaysia National Organisation power में आ गई है। ठीक है भाई, तो ये एक छोटी सी न्यूज़ है। मलेशिया की पार्लियामेंट की बात की जाए तो इसके तीन कंपोनेंट्स हैं। एक है देवान रियाकत जो कि हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स है, मतलब लोकसभा इंडिया की। एक है देवान नगरा जिसको आप सेनेट बोलते हो, जैसे राज्यसभा इंडिया की, और यांग दी पेरुतन जो कि किंग के ऑफिस को डिनोट करता है, जिसको आप इंडिया में प्रेसिडेंट बोलते हो। Got it. Malaysia का नक्शा देखिए तो ओवर थाईलैंड का जब साउथ में पहुंचेंगे तो यहाँ एक मलेशिया दिख रहा है, दूसरा इंडोनेशिया के साथ इतने इलाके में आपको मलेशिया बना दिख रहा है, और एक छोटी सी कंट्री इसके बीच में सैंडविच है जिसका नाम है ब्रूनेई दारुसलाम। हालांकि ब्रूनेई दारुसलाम का साउथ चाइना सी में एक्सेस है। तो ये है पूरी की पूरी न्यूज़ दोस्तों। I hope आपको चीज़ें पसंद आई हो। जीएस पेपर मतलब current news of international importance में आपको काम आएगी। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिए दोस्तों। आपको मेरे एफर्ट्स कैसे लग रहे हैं आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इंस्टाग्राम पे चाहिए तो फॉलो कर लीजिए, जितने ज़्यादा नंबर्स में हो सके ज्वाइन करें। That is specifically helpful to me. Thank you for watching friends, have a great day, good bye, take.